इसके बाद आता है जो अभिक्रिया की दर को प्रभावित करता है वह है कारक कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट, अभिकारकों की सांद्रता। और ये महत्वपूर्ण कारक है और आगे जो हम ये चैप्टर पढ़ने जा रहे हैं उसका अधिकांश भाग हम इसी पर डिस्कस करेंगे, इसी को जानेंगे। तो जो अभी प्रायः देखा जाता है कि अभिक्रिया की दर अभिकारकों की सांद्रता बढ़ाने पर बढ़ती है, लेकिन कई ऐसी प्रयोगात्मक परिणाम हैं जिससे ये द-, देखेंगे हम इसमें कि कई बार अभिक्रिया की दर है अभिकारक के किसी एक ही अभिकारक की सांद्रता पर निर्भर करती है, कभी सभी अभिकारकों की सांद्रता पर निर्भर करती है, या कभी किसी भी अभिकारक की सांद्रता पर निर्भर नहीं करती है। तो इस तरह से अभिक्रिया की दर अभिकारकों की सांद्रताओं से किस प्रकार प्रभावित होती है, इसी को हम विस्तार से जानेंगे। अभिक्रिया की दर है ना, अभिक्रिया की दर की सांद्रता अभिकारकों की सांद्रता पर निर्भरता के अंतर्गत, और इसमें हम जानेंगे रेट लॉ, वेग नियम। तो यहाँ पर हम देखें अभिक्रिया की, अभिकारकों की सांद्रता पर अभिक्रिया की दर की निर्भरता। जैसा कि हमने जाना है कि एक निश्चित तापमान पर अभिक्रिया की वेग अनेक या फिर किसी अभिकारकों की सांद्रता पर भी और उत्पादों की सांद्रता पर भी निर्भर हो सकता है। लेकिन जब हम अभिक्रिया की दर को केवल अभिकारकों की सांद्रता के संदर्भ में लिखते हैं या प्रस्तुत करते हैं तो उसे हम कहते हैं वेग नियम, या इसे हम कहते हैं रेट लॉ, या इसे हम वेग इक्वेशन भी कहते हैं, या वेग व्यंजक भी कहते हैं, रेट कोएफिशिएंट, रेट एक्सप्रेशन भी इसे कहा जाता है। जैसा कि प्रयोगों के आधार पर यह स्पष्ट होता है कि अभिकारकों की सांद्रता जैसे जैसे बढ़ाई जाती है अभिक्रिया की दर भी बढ़ती है, या अभिकारकों की सांद्रता यदि कम कर जाती है तो अभिक्रिया की दर भी कम होती जाती है। यानी कि जो अभिक्रिया की दर है वह अभिकारकों की सांद्रताओं के सीधे समानुपाती होती है, यानी कि रेट समानुपाती होता है अभिकारकों की सांद्रताओं के। यदि कोई अभिक्रिया है A is equal to B, यानी कि ए अभिकारक यहाँ पर बी प्रोडक्ट को उत्पन्न कर रहा है, तो उसके लिए हम लिख सकते हैं रेट ऑफ रिएक्शन, अभिक्रिया की दर समानुपाती ए की कंसंट्रेशन के बराबर होगी।
यहाँ पर हम देखें कि ये जो रेट लॉ है ना, ये जो है वो केवल प्रायोगिक आंकड़ों के आधार पर ज्ञात किया जा सकता है। एक और इक्वेशन हम लेते हैं, A plus B is equal to C plus D। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि ये जो small a, small b, small c और स्मॉल डी है, ये है ये स्टोकियोमेट्रिक गुणांक। जब हम इनके लिए रेट ऑफ यहाँ पर वेग इक्वेशन लिखेंगे ना यहाँ पर, तो इनके लिए अभिक्रिया की दर क्या होगी? इसके लिए अभिक्रिया की दर समानुपाती होगी x की सांद्रता के x घात के तथा b की सांद्रता के y घात के समानुपाती होगी। यहाँ पर जब हम देखें कि ये जो x की सांद्रता के ऊपर x घात लगा है और y की, b की सांद्रता के ऊपर y घात लगा है, ये जरूरी नहीं है कि ये संतुलित समीकरण में जो दिए गए इनके स्टोकियोमेट्रिक कोफिशिएंट ए बी है उनके बराबर हो, यानी कि x बराबर हो भी सकता है a के और बराबर नहीं भी हो सकता है a के। उसी तरह से जो y है वह बराबर हो भी सकता है b के और बराबर नहीं भी हो सकता है b के, क्योंकि यहाँ पर हमने जो x और y की वैल्यू निकाल रहे हैं वह हम प्रायोगिक आंकड़ों के आधार पर निकालते हैं और इसीलिए ये जो वे, वेग नियम है, ये रेट लॉ है, वह किसी भी रासायनिक अभिक्रिया की दर को सही अर्थों में बताता है। इसके पहले हमने लॉ ऑफ मास एक्शन में देखा था, जो कि गुडवर्ग तथा वागे नामक वैज्ञानिकों के द्वारा दिया गया था। उन्होंने क्या कहा था कि जो अभिक्रिया की दर है वह अभिकारकों की सक्रिय द्रव्यमानों के गुणनफल के समानुपाती होती है और वहां पर जो अभिकारकों के सक्रिय द्रव्यमानों के ऊपर जो घात लगाए जाते थे वो वही जो संतुलित समीकरण के सामने जो स्टोकियोमेट्रिक गुणांक दिए होते थे उनको ही लगा दिया जाता था। लेकिन जब उस, उसके आधार पर, जब प्रायोगिक आधार पर अभिक्रिया का वेग निकाला गया तो यहाँ पर देखा गया कि जो लॉ ऑफ मास एक्शन के आधार पर जो दर बताया जा रहा है वो बहुत ही कम अभिक्रियाओं के लिए सही साबित हो रहा था और इसीलिए जो लॉ ऑफ मास एक्शन है वह कैंसिल हो गया। जबकि जो वेग नियम है, दर स्थिरांक है, चूँकि यह प्रायोगिक आंकड़ों के आधार पर निकाला जाता है, इसलिए यह अभिक्रिया के वेग को सही अर्थों में दर्शाता है। तो इस तरह से इस जो अभिक्रिया का वेग जो हम रेट लिखेंगे वो किस तरह से लिखेंगे, रेट समानुपाती ए की सांद्रता का घात x इंटू बी की सांद्रता का घात y। अब यहाँ पर समानुपात को हटाने के लिए हम एक स्थिरांक लगाते हैं जिसे हम वेग स्थिरांक कहते हैं। तो यहाँ पर रेट इज इक्वल टू हो जाएगा K concentration of A to the power x into concentration of B की पावर y। तो इस तरह से हम इसे रेट लॉ के रूप में लिखते हैं। अब हमने जाना है कि रेट को हम एक और तरह से एक्सप्रेस कर रहे थे माइन अभिकारकों के लिए rate is equal to minus D R by D T के द्वारा। अब यहाँ पर देखें ये भी आर जो रेट जो है वह ए की कंसंट्रेशन की घात एक्स इंटू वाई की कंसंट्रेशन, बी की कंसंट्रेशन की घात y के बराबर है और दूसरी ओर रेट जो है वो minus D R by D T के भी बराबर है। तो दोनों को इक्वल कर दें तो हमें क्या इक्वेशन मिल जाएगा, ये इक्वेशन मिलेगा minus D R by D T is equal to K concentration of A to की power x into concentration of B की पावर y। और इस तरह से ये जो वेग समीकरण हमें प्राप्त हो रहा है उसे हम कहते हैं अवकल वेग समीकरण, डिफरेंशियल रेट इक्वेशन या डिफरेंशियल वेग एक्सप्रेशन इसे कहा जाता है। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि minus D R by D T ये अभिकारकों के संदर्भ में रेट ऑफ रिएक्शन है। यहाँ पर जो के है वह वेग स्थिरांक है, रेट कांस्टेंट है, जिसका मान अभिकारकों की सांद्रताओं पर निर्भर नहीं करता बल्कि इसका मान तापमान पर निर्भर करता है, जिसे हम आगे जाकर समझेंगे। यहाँ पर जो ए कंसंट्रेशन ऑफ ए और कंसंट्रेशन ऑफ बी है और जो एक्स और वाई है वो ये दर्शाते हैं कि रेट ऑफ रिएक्शन ए की सांद्रता या फिर बी की सांद्रता से किस प्रकार पर किस प्रकार निर्भर करती है। यहाँ पर यह समीकरण अभिक्रिया के वेग तथा अभिकारकों की सांद्रता के बीच संबंध दर्शाता है। इस तरह से वेग नियम को हम इस प्रकार परिभाषित कर सकते हैं। वेग नियम वह नियम होता है जो कि किसी अभिक्रिया की दर को अभिकारकों की सांद्रताओं, मोलर सांद्रताओं के ऊपर घात लगाकर प्रदर्शित किया जाता है। और यहाँ पर हम देखें कि जो ये जो घात है वह संतुलित समीकरण में दिए गए स्टोक्योमेट्रिक गुणांक के समान भी हो सकते हैं और समान नहीं भी हो सकते हैं।
इस तरह से हम देखें कि किसी रासायनिक अभिक्रिया में किस अभिकारक की दर किस प्रकार से अभिक्रिया के वेग को प्रभावित करती है, इसे हम केवल प्रयोगों के द्वारा ज्ञात करते हैं। और प्रयोगों के द्वारा ज्ञात करने के लिए हम किसी एक अभिकारक की सांद्रता को स्थिर रखते हुए दूसरे अभिकारक की सांद्रता में परिवर्तन करके इसे ज्ञात कर सकते हैं। उदाहरण के लिए यहाँ पर हमारे पास एक इक्वेशन दिख रहा है जिसमें कि नाइट्रो नाइट्रिक ऑक्साइड के दो मोल ऑक्सीजन के एक मोल के साथ क्रिया करके नाइट्रोजन डाइऑक्साइड के दो मोल बनाते हैं। यहाँ पर प्रारंभ में हमने जो नाइट्रिक ऑक्साइड और ऑक्सीजन दोनों की जो प्रारंभिक सांद्रताएं हैं वह 0.30 पर मोल पर लीटर ले ली है, जैसे कि आपको दिखाई दे रहा है। दूसरी तरफ जब हम देखते हैं और जब हमने दोनों की सांद्रता 0.30 मोल पर लीटर ली है, उस समय हम देखें कि जो रेट ऑफ रिएक्शन है वह निकल रहा है 0.096 मोल पर लीटर पर सेकंड। अब हम अभिकारक एक यानी कि नाइट्रिक ऑक्साइड की सांद्रता को यदि हम दुगना कर दें, यानी कि इसकी सांद्रता को हम 0.60 मोल पर लीटर कर दें, जबकि ऑक्सीजन की सांद्रता को हम वही 0.30 रहने दें, तब हम देख रहे हैं कि जो अभिक्रिया की दर है वह प्राप्त होती है 0.384 मोल पर लीटर पर सेकंड। यानी कि आप तुलना करें 0.96 और 0.384, इन दोनों की यदि हम तुलना करें तो आप देख रहे हैं कि करीब चार गुना वृद्धि हो रही है। इसी तरह से अब दूसरे अभिक्रिया के लिए हम नाइट्रिक ऑक्साइड की सांद्रता को स्थिर रखते हैं 0.30 मोल पर लीटर, जब और ऑक्सीजन की सांद्रता को हम दुगना कर देते हैं 0.60 मोल पर लीटर। उस समय जब हम अभिक्रिया की दर निकालते हैं तो हम देख रहे हैं कि ये आती है 0.192 मोल पर लीटर पर सेकंड। तो यहाँ पर आप तुलना करें, प्रारंभिक अवस्था से यदि तुलना करें तो हम देख रहे हैं कि अभिक्रिया की दर लगभग दो गुनी बढ़ जाती है। और इसी तरह से अब हम यदि चौथा एक्सपेरिमेंट करते हैं जिसमें कि हम नाइट्रिक ऑक्साइड और ऑक्सीजन दोनों की सांद्रता को दुगना कर दें, तो जो हमें अभिक्रिया का दर प्राप्त होता है वो होता है शून्य दशमलव सात सात छः आठ मोल पर लीटर पर सेकंड।
तो इस तरह से हम देख रहे हैं कि जब हम नाइट्रिक ऑक्साइड की सांद्रता को बढ़ाते हैं तो दो गुना करते हैं तो अभिक्रिया की दर चार गुना बढ़ रही है, यानी कि जो अभिक्रिया की दर है वो नाइट्रिक ऑक्साइड की सांद्रता के स्क्वायर है ना, वर्ग के समानुपाती हुई। दूसरी ओर जब हम ऑक्सीजन की सांद्रता को दुगना करते हैं तो अभिक्रिया की दर केवल दुगनी हो रही है। इसका मतलब हुआ कि जो अभिक्रिया की दर है वह ऑक्सीजन की सांद्रता के एक गुना के बराबर है, है ना, एक घात के बराबर हुई। तो इस तरह से यहाँ पर अभिक्रिया की जो दर है वो नाइट्रिक ऑक्साइड की सांद्रता के संदर्भ में यदि हम देखें तो ये हो जाएगी नाइट्रिक ऑक्साइड की सांद्रता के दुगने के बराबर होगी, जबकि ऑक्सीजन की सांद्रता के एक घात के बराबर होगी। तो इस तरह से यदि हम इस अभिक्रिया के परिणाम के आधार पर हम इनके लिए वेग समीकरण लिखें तो ये होगा वेग is equal to K concentration of nitric oxide NO की पावर टू और into concentration of O two oxygen की पावर वन। तो इस तरह से हम, और इसका यदि हम अवकल वेग समीकरण लिखें, डिफरेंशियल वेग इक्वेशन लिखें, तो ये हो जाएगा minus D R by D T is equal to K N O two की पावर टू इंटू ओ टू की पावर वन, और इसे हम कहेंगे इस अभिक्रिया के लिए अवकल वेग समीकरण। यहाँ पर हम देख रहे हैं कि इस समीकरण में यदि हम कंपेयर करें तो हमने जो वेग समीकरण लिखा है वहाँ पर हमने नाइट्रिक ऑक्साइड और ऑक्सीजन की सांद्रता में जो घात लगाए हैं वो बिल्कुल इसके बैलेंस इक्वेशन के बराबर ही हैं। तो ऐसा बहुत आ, कम आ, या बहुत से अभिक्रियाओं में इस तरह से होता है कि जहाँ पर वेग इक्वेशन में जो सांद्रताओं के पदों पर घात लगाए गए हैं वह बैलेंस इक्वेशन के बराबर हों। कई ऐसी अभिक्रियाएं होंगी जहाँ पर ये असमान होते हैं। उदाहरण के लिए हम एक अभिक्रिया लेते हैं, यहाँ पर दिख रहा है क्लोरोफॉर्म। जब क्लोरोफॉर्म की क्रिया क्लोरीन के साथ कराई जाती है तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कार्बन टेट्राक्लोराइड बनता है और एक अणु HCl का बन रहा है। यहाँ पर सभी के जो स्टोकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट हैं वो समान है और इस आधार पर यदि आप वेग समीकरण इसके लिए लिखेंगे तो आप लिखेंगे वेग is equal to K concentration of chloroform की पावर वन और कंसंट्रेशन ऑफ सी एल टू की पावर वन।
तो यहाँ पर आप देखेंगे कि जो बैलेंस इक्वेशन के आधार पर हमने ये इक्वेशन वेग समीकरण लिखा, लेकिन जब हम इसका प्रायोगिक डाटा देखते हैं, प्रायोगिक तौर पर जब हम इसका रेट ऑफ रिएक्शन निकालते हैं तो वो इस तरह नहीं आता है। वो आता है जो वेग is equal to concentration of chloroform की पावर वन, लेकिन chlorine into concentration of chlorine की पावर वन बाय टू, यानी कि हाफ। तो इस तरह से हम देखें कि यहाँ पर जो प्रायोगिक आंकड़े हैं और जो बैलेंस इक्वेशन के आधार पर जो आंकड़ा है उसमें कंसंट्रेशन के ऊपर जो घात लगे हैं वो भिन्न-भिन्न हैं। इसी तरह से एक बहुत ही प्रचलित अभिक्रिया है, वो है एस्टर का जल अपघटन। यहाँ पर हम देख रहे हैं जब एस्टर का की ऑक्सी जल के साथ क्रिया होगी, यहाँ पर जल अपघटन करते हैं तो यहाँ पर आपको एक मोल एसिटिक एसिड के और एक मोल अल्कोहल का मिलता है। यहाँ पर जब हम इसके लिए इस इक्वेशन के आधार पर वेग समीकरण लिखेंगे तो ये होगा वेग is equal to K concentration of ester की power one into concentration of H two O की पावर वन, है ना। लेकिन जब इसका प्रायोगिक तौर पर आंकड़े देखे गए तो ये पाया गया कि जो अभिक्रिया की दर है वह एस्टर की सांद्रता से के एक घात के तो बराबर होती है, यानी कि एस्टर की सांद्रता यदि दुगनी की जाए तो अभिक्रिया की दर भी दुगनी होती है। लेकिन जब इसमें जल की सांद्रता को बढ़ाया जाए, चाहे दो गुना किया जाए या चार गुना किया जाए, इसमें रेट ऑफ रिएक्शन में कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। इसका मतलब यह है कि जो अभिक्रिया की दर है वह जल की सांद्रता से प्रभावित नहीं हो रही है, यानी कि इसके जीरो घात के बराबर है। तो इसके लिए यदि हम प्रायोगिक आधार पर वेग समीकरण लिखें तो होगा वेग is equal to K concentration of ester की power one into concentration of H two O की पावर जीरो। तो इस तरह से हम देखते हैं कि जो वेग नियम है, वेग नियम जो निकाला जाता है वो किसी संतुलित अभिक्रिया के समीकरण को देखकर ज्ञात नहीं किया जा सकता। इसे हम केवल सैद्धांतिक तौर पर ज्ञात नहीं कर सकते, केवल प्रायोगिक आंकड़ों के आधार पर ही इसे हम ज्ञात कर सकते हैं। अब इसके बाद एक महत्वपूर्ण टॉपिक हम पढ़ने जा रहे हैं, वह है अभिक्रिया की कोटि, order of reaction. Order of reaction ये दर्शाता है कि अभिक्रिया का वेग अभिकारकों की सांद्रताओं पर किस प्रकार से निर्भर करता है। जैसे कि हमने ये अभिक्रिया ली हुई है, rate is equal to concentration of A की power x into concentration of B की पावर y। इस अभिक्रिया में जो A की पावर x लिखा हुआ है वो क्या दर्शाता है? वो ये दर्शाता है कि अभिक्रिया की दर A की सांद्रता से किस प्रकार प्रभावित हो रही है, यानी कि ये A के रिस्पेक्ट में ऑर्डर ऑफ रिएक्शन को दर्शाता है। उसी तरह से B की पावर y जो है तो उसमें y ये दर्शाता है कि B के रिस्पेक्ट में, इस अभिकारक के संदर्भ में या इसके रिस्पेक्ट में ऑर्डर ऑफ रिएक्शन क्या है। अब इस x और y दोनों का जब हम योग कर देते हैं, यानी कि x और y, ये हमको बताती है ओवरऑल रिएक्शन, पूरी अभिक्रिया की ऑर्डर ऑफ रिएक्शन क्या है, अभिक्रिया की कोटि क्या है, यानी कि x प्लस वाई जिसे हम स्मॉल n के द्वारा प्रदर्शित करेंगे, तो ये n जो दर्शाता है ओवरऑल ऑर्डर ऑफ रिएक्शन क्या है। तो इस तरह से अभिक्रिया की कोटि को हम किस तरह से परिभाषित कर सकते हैं? किसी भी अभिक्रिया के वेग नियम समीकरण में या वेग व्यंजक में प्रयुक्त सांद्रताओं के जो घातांकों का योग है ना, सांद्रता के पदों पर जो घातांक लगाए गए हैं उनका योग अभिक्रिया की कोटि कहलाता है। ये अभिक्रिया की कोटि शून्य भी हो सकती है, एक भी हो सकती है, दो, तीन, चार, कोई भी पूर्णांक संख्या हो सकती है, या फिर ये कोई भिन्नात्मक संख्या भी हो सकती है। यदि अभिक्रिया की कोटि शून्य है, इसका मतलब यह है कि अभिक्रिया की दर अभिक्रिया किसी भी अभिकारक की सांद्रता पर निर्भर नहीं कर रही है। और ये अभिक्रिया की कोटि हमें दर्शाती है, किसी भी अभिक्रिया की कोटि एक महत्वपूर्ण गुण है और इसके आधार पर हम ये जान सकते हैं कि अभिक्रिया किन किन अभिकारकों की सांद्रता पर किस प्रकार से निर्भर कर रही है। क्या वो सभी अभिकारकों की सांद्रता पर निर्भर कर रही है या केवल एक अभिकारक की सांद्रता पर निर्भर कर रही है या किसी भी अभिकारक की सांद्रता पर निर्भर नहीं कर रही है। और इस तरह से यहाँ पर आ, किसी भी जो वेग समीकरण है उसमें सांद्रताओं के ऊपर जो घातांक लगे गए हैं उनको योग करके हम उस समस्त अभिक्रिया की ओवरऑल ऑर्डर ऑफ रिएक्शन ज्ञात कर सकते हैं।
उदाहरण के लिए यहाँ पर आपके पास दिया गया है वेग is equal to K A to the power half into B की पावर थ्री बाय टू। अब इस इक्वेशन के आधार पर आपको अभिक्रिया की कोटि ऑर्डर ऑफ रिएक्शन निकालना है। तो आप क्या करेंगे, ए के पावर क्या दिया हुआ है वन बाई टू और बी की पावर दी गई है थ्री बाई टू, दोनों को आप जोड़ दें तो one by two plus three by two ये क्या आ जाएगा आपका, जोड़ने पर आपका आ जाएगा फोर बाई टू और इज इक्वल टू टू। यानी कि इस इक्वेशन जो आपको दिया गया है, वेग समीकरण जो दिया गया है उसमें अभिक्रिया की कोटि कितनी है दो, यानी कि जो ये अभिक्रिया है वह द्वितीय कोटि की अभिक्रिया है। इसी तरह से एक और इक्वेशन लेते हैं, यहाँ पर दिया हुआ है वेग is equal to K A की power three by two into B की पावर माइनस वन। अब यहाँ पर भी आप लेंगे तो यहाँ पर क्या करना है आपको three by two plus minus one दोनों को आप जोड़ देंगे तो यहाँ पर आपको जो कैलकुलेट करने पर रिजल्ट आएगा वो आएगा वन बाय टू, यानी कि इस अभिक्रिया की जो कोटि है, ऑर्डर ऑफ रिएक्शन है, वह है वन बाय टू, यानी कि ये एक अर्ध कोटि की अभिक्रिया है। इस तरह से हम जो वेग समीकरण में जो सांद्रता पदों पर घात दिए गए हैं उनको योग करके हम अभिक्रिया की कोटि ज्ञात कर सकते हैं। अभिक्रिया की कोटि ज्ञात करने का एक और तरीका है, यदि हमें वेग इक्वेशन में विभिन्न अभिकारकों की सांद्रताएं दी गई हों और रेट ऑफ रिएक्शन भी दिया हो तो उदाहरण के तौर पर यहाँ पर हम एक अभिक्रिया पर विचार करते हैं जो हमने पहले देखी है, नाइट्रिक ऑक्साइड और ऑक्सीजन वाली जो अभिक्रिया है उसी डेटा को हम देखें। यहाँ पर हम पहली अभिक्रिया को रेट वन दे देते हैं, दूसरी अभिक्रिया के लिए जो परिणाम है उसको रेट टू दे देते हैं और तीसरी अभिक्रिया के लिए जो परिणाम आपको दिख रहे हैं उसे हम रेट थ्री दे देते हैं। अब हम यहाँ पर पहले रेट वन और रेट टू की आपस में तुलना करते हैं। यहाँ पर हम लेंगे rate two by rate one और rate two by rate one, यहाँ पर देखेंगे कि रेट टू इसकी जो वैल्यू है ये है zero point three eight four और रेट वन बाय आ जाएगा zero point zero nine six, ये आपकी मोल पर लीटर पर सेकंड। इसी तरह से इज इक्वल टू यहाँ पर इज इक्वल टू यहाँ पर आएगा k is equal to zero point six zero की power x into zero point three zero की पावर y बाय के zero point three zero की power x into zero point three zero की पावर y। अब यहाँ पर आपने देखिए कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ पर देखिए ये जीरो नाइन सिक्स कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पर फोर आ जाएगा। ठीक, इसी तरह से आप देखें कि ये zero point three zero, zero point three zero ये दोनों भी आपस में कैंसिल हो गए और यहाँ पर जीरो पॉइंट थ्री जीरो ये कैंसिल हो जाएगा और यहाँ पर जीरो पॉइंट सिक्स जीरो है तो यहाँ पर ऊपर आ जाएगा टू। तो इस तरह से हमें जो कैलकुलेशन करने पर क्या प्राप्त होगा, यहाँ पर आएगा फोर इज इक्वल टू के और के भी यहाँ पर कैंसिल हो गए हैं तो यहाँ पर आ जाएगा फोर इज इक्वल टू टू की पावर एक्स। तो इसलिए x बराबर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा four by two is equal to two. यानी कि इस तरह से हम देखें और यहाँ पर जो x यानी कि जो पहली वाला जो इक्वेशन है उसमें NO2 की घात यहाँ पर आ जाएगी टू। इसी तरह से अब हम पहले रेट वन और रेट थ्री की आपस में तुलना करें तो यहाँ पर rate three by rate one लिखेंगे। रेट थ्री की वैल्यू क्या आई थी हमारी, ये आई थी zero point nine two by rate one की वैल्यू क्या है zero point zero nine six, इस इज इक्वल टू हो जाएगा के। हम्म, तो के की वैल्यू यहाँ पर आप ऊपर लिखेंगे, रेट थ्री की वैल्यू जीरो पॉइंट थ्री जीरो की power x into zero point six zero की पावर y बाय के जीरो पॉइंट थ्री जीरो की power x into zero point three zero की पावर y। अब यहाँ पर फिर से हम इसको कैलकुलेट करते हैं तो यहाँ पर देखें कि यहाँ पर जो जीरो पॉइंट नाइन सिक्स है इसको कैंसिल करेंगे तो ऊपर आपको मिल जाएगा टू और zero point three zero, zero point three zero ये आपस में कैंसिल हो गए और जीरो पॉइंट थ्री जीरो और ऊपर आ जाएगा जीरो पॉइंट सिक्स जीरो तो ये कैंसिल करने पर आ जाएगा टू और ये कैलकुलेट करेंगे तो हमें मिलेगा टू इज इक्वल टू टू की पावर वाई। इससे हम y निकाल लेंगे तो y इज इक्वल टू हो जाएगा टू बाई टू यानी कि वन। तो यहाँ पर जो वन होगा वो ऑक्सीजन की सांद्रता के ऊपर घात लगेगा। तो इस तरह से हम देखें कि इसके द्वारा जब हम नाइट्रिक ऑक्साइड के संदर्भ में ऑर्डर ऑफ रिएक्शन देखें तो ये आ रही है टू और हम ऑक्सीजन के संदर्भ में ऑर्डर ऑफ रिएक्शन देखें तो ये आ रहा है वन। यदि हम ओवरऑल रेट ऑफ रिएक्शन निकालेंगे तो ये हमें मिलेगा two plus one is equal to three, यानी कि ये जो अभिक्रिया है वह तृतीय कोटि की अभिक्रिया है। तो इस तरह से हम जो सांद्रताओं के ऊपर घात लगे हैं सीधे उनको जोड़ पर जोड़कर भी अभिक्रिया की कोटि ज्ञात कर सकते हैं, या इस प्रकार से यदि हमें एक्सपेरिमेंटल डाटा दिया हुआ है तो उसके आधार पर भी हम ऑर्डर ऑफ रिएक्शन ज्ञात कर सकते हैं।
यहाँ पर एक और उदाहरण आपके पास दिया हुआ है, यह है एसीटोन की ब्रोमीन के साथ जब हम क्रिया करा रहे हैं तो उसके द्वारा जो आ, हमें एक्सपेरिमेंटल डाटा मिला हुआ है वहाँ पर हम देखें कि जो पहला एक्सपेरिमेंट है, है ना, उसमें हम एसीटोन की कंसंट्रेशन 0.1 मोल पर लीटर रखते हैं, ब्रोमीन की कंसंट्रेशन भी 0.1 मोल पर लीटर रखते हैं और इस समय जो इसमें अभिक्रिया की दर हमें प्राप्त होती है वह प्राप्त हो रही है 1.64 into ten to the power minus five. अब यहाँ पर हम एसीटोन की कंसंट्रेशन को स्थिर रखते हुए जब हम ब्रोमीन की कंसंट्रेशन को बढ़ा देते हैं, दुगना कर दे रहे हैं, 0.12 मोल पर लीटर कर देते हैं, तो अभिक्रिया की दर आप देख रहे हैं वहाँ पर बहुत थोड़ा सा परिवर्तन हुआ है, या हम कहें कि परिवर्तन नहीं हुआ है। ये हमें 1.65 point six five into ten to the power minus five प्राप्त हो रही है। इसके बाद यदि हम इसी अभिक्रिया में एसीटोन की सांद्रता को दुगना कर दें, यानी कि 0.2 मोल पर लीटर कर दें और यहाँ पर ब्रोमीन की सांद्रता को स्थिर रखें, तब हम देखें कि जो अभिक्रिया की दर हमें प्राप्त हो रही है वह 3.29 point two nine into ten to the power minus five प्राप्त हो रही है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि ब्रोमीन की सांद्रता के परिवर्तन से अभिक्रिया की दर में कोई प्रभाव नहीं पड़ रहा है, यानी कि यहाँ पर यदि ब्रोमीन के संदर्भ में देखें तो ऑर्डर ऑफ रिएक्शन क्या है, जीरो। लेकिन यदि हम एसीटोन के संदर्भ में ऑर्डर ऑफ रिएक्शन देखें तो एसीटोन की सांद्रता को दुगना करने पर अभिक्रिया की दर दुगनी हो रही है, यानी कि यहाँ पर ऑर्डर ऑफ रिएक्शन एसीटोन की सांद्रता के एक घात के बराबर होगी। और इस तरह से ओवरऑल ऑर्डर ऑफ रिएक्शन हम निकालेंगे तो ये होगी zero plus one is equal to one, यानी कि ब्रोमीन और एसीटोन के बीच जो अभिक्रिया हो रही है उसके लिए अभिक्रिया की दर एक है, यानी कि यहाँ पर ऑर्डर ऑफ रिएक्शन एक है, यानी कि ये फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है। तो इस तरह से यहाँ पर हम भिन्न-भिन्न प्रकार के उदाहरणों के द्वारा हमने जाना कि हम किस प्रकार से ऑर्डर ऑफ रिएक्शन ज्ञात कर सकते हैं और ऑर्डर ऑफ रिएक्शन ज्ञात कर लेने से हमें यह स्पष्ट हो जाता है कि अभिक्रिया की दर किस अभिकारक की सांद्रता पर किस प्रकार निर्भर कर रही है, उसके दुगने घात के समानुपाती है या उसके आधे घात के समानुपाती है या उसके एक घात के समानुपाती है। प्राथमिक एवं जटिल अभिक्रियाएं।
एलिमेंट्री एवं कॉम्प्लेक्स रिएक्शन। कई बार रासायनिक समीकरण देखकर हमें ये समझ में नहीं आता कि यह अभिक्रिया किस प्रकार से हो रही है। यानी कि संतुलित रासायनिक समीकरण हमें बहुत सी जानकारी तो देता है, लेकिन हमेशा हमें इसकी सही क्रियाविधि के बारे में या अभिक्रिया के विषय में आ, सही चित्रण इसका प्रस्तुत नहीं कर पाता है। जैसे कि कुछ अभिक्रियाएं होती हैं वह एक ही पद में हो जाती हैं। उदाहरण के लिए हम लें जैसे कार्बन मोनोऑक्साइड ऑक्सीजन से क्रिया करके कार्बन डाइऑक्साइड बनाता है। यह अभिक्रिया एक ही पद में पूर्ण होती है। इस प्रकार की अभिक्रियाओं को जो कि एक ही पद में पूर्ण होती हैं उन्हें हम प्राथमिक अभिक्रियाएं एलिमेंट्री रिएक्शंस कहते हैं। लेकिन कई बार अभिक्रिया इसी तरह से उदाहरण हम देख सकते हैं जैसे अमोनियम नाइट्राइड। अमोनियम नाइट्राइड का जब वियोजन होता है तो नाइट्रोजन गैस तथा जल बनता है। यह भी एक प्राथमिक अभिक्रिया है, यानी कि यह एक ही पद में पूर्ण होती है। लेकिन कभी-कभी कुछ अभिक्रियाएं ऐसी होती हैं जिन्हें देखकर हम ये नहीं बता सकते कि यह अभिक्रिया एक पद में हो रही है या कई पदों में होगी। केवल उसे हम उनकी मैकेनिज्म, रासायनिक अभिक्रिया की मैकेनिज्म जब हम जानते हैं तभी हम उसके बारे में सही पता लगा सकते हैं। उदाहरण के लिए यदि हम ले यहाँ पर एथेन, एथेन का जब हम ऑक्सीकरण करते हैं तो हम जानते हैं हाइड्रोकार्बन का जब ऑक्सीकरण होता है तो अंतिम उत्पाद हमें कार्बन डाइऑक्साइड और जल मिलता है। लेकिन यहाँ पर जो अभिक्रिया आपको दिख रही है जिसमें कि एथेन के दो मोल सात मोल ऑक्सीजन से क्रिया करते हैं और चार मोल कार्बन डाइऑक्साइड तथा जल बनाते हैं। यहाँ पर जो अभिक्रिया एक पद में दिखाई दे रही है वास्तव में यह एक कॉम्प्लेक्स अभिक्रिया है और यह कई पदों में पूर्ण होती है। और यहाँ पर सबसे पहले जब एथेन का ऑक्सीकरण होता है तो अल्कोहल माध्यमिक उत्पाद के रूप में बनता है। इसके अलावा एल्डिहाइड बनते हैं, कार्बोक्सिलिक अम्ल बनते हैं और उसके बाद फिर अंत में यह कार्बन डाइऑक्साइड और जल बनाता है। तो इस तरह से यह अभिक्रिया कई पदों में पूर्ण होती है। तो ऐसी अभिक्रियाएं जो एक से अधिक पदों में पूर्ण होती हैं उन्हें हम जटिल अभिक्रियाएं या कॉम्प्लेक्स रिएक्शन कहते हैं। और इनके जो प्रत्येक पद हैं वो सभी, हर पद एक प्राथमिक अभिक्रिया को दर्शाता है। तो इसी तरह से जब हम किसी अभिक्रिया की कोटि या अणुसंख्यता का अध्ययन करते हैं तो उसके लिए हम ये जानना जरूरी होता है कि अभिक्रिया कितने पदों में हो रही है। अभिक्रिया प्राथमिक अभिक्रिया है, एक सिंगल स्टेप रिएक्शन है या बहुपद एक से अधिक पदों में होने वाली अभिक्रिया है।
चलिए अब हम जानते हैं वेग स्थिरांक की इकाई। यह भी हमारे लिए एक महत्वपूर्ण पद है क्योंकि वेग स्थिरांक की इकाई प्रत्येक ऑर्डर अभिक्रिया के लिए, अलग-अलग ऑर्डर, अ, कोटि की अभिक्रियाओं के लिए यह अलग-अलग होती है। और वेग स्थिरांक की इकाई को देखकर हम किसी अभिक्रिया की कोटि का, अ, अनुमान या पता लगा सकते हैं। वेग स्थिरांक की इकाई यूनिट ऑफ रेट कांस्टेंट। हम जानते हैं वेग समीकरण जो होता है वह, अ, किसी सामान्य अभिक्रिया मान लीजिए हम ले लेते हैं, यहाँ पर ए के ए मोल, अ, बी के बी मोल से क्रिया करके सी के सी मोल और डी के डी मोल बना रहे हैं। इस अभिक्रिया के लिए हम वेग समीकरण किस प्रकार से लिखेंगे, वेग, अ, इज इक्वल टू के ए की पावर एक्स इंटू बी की पावर वाई। और यहाँ पर यदि हम के की वैल्यू निकालें तो के बराबर यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा वेग बटे ए की पावर एक्स, अ, इंटू बी की पावर वाई, है ना। तो इस तरह से अब यहाँ पर हम वेग यानी कि रेट ऑफ रिएक्शन, अ, यदि हमें पता, अ, की, अ, यूनिट पता हो और नीचे जो कंसंट्रेशन है, सांद्रताएं हैं, इनकी यूनिट हम लिख दें तो हमें के की वैल्यू पता हो जाएगी। तो इस तरह से हम वेग की सा-, जो इकाई है वो क्या होती है, सांद्रता बटे समय। और, अ, यहाँ पर ए और बी क्योंकि सांद्रताएं हैं तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं सांद्रता की घात x इंटू सांद्रता की घात y। और हम जानते हैं कि जो, अ, x और y हैं इनको योग करके हम क्या लिखते हैं, n दर्शाते हैं, जो कि संपूर्ण अभिक्रिया की कोटि कहलाता है। तो इस तरह से हम, अ, इसको लिख सकते हैं k is equal to यहाँ पर, अ, कंसंट्रेशन, अ, बाई यहाँ पर t समय हो जाएगा इंटू वन बाई कंसंट्रेशन की पावर n लिख सकते हैं। अब यहाँ पर सभी की ये मिलने के बाद हम सभी के यूनिट लिख देते हैं। तो यहाँ पर, अ, आपका, अ, रेट ऑफ रिएक्शन की यूनिट क्या हो जाएगी, मोल पर लीटर पर सेकेंड बाई यहाँ पर, अ, कंसंट्रेशन के लिए हो जाएगा मोल पर लीटर और इसका पावर हो जाएगा एन। तो इस तरह से, अ, हमारे पास ये के के लिए, अ, अ, यूनिट के की वैल्यू निकालने के लिए हमें, अ, सूत्र मिल गया है। इसको और सरल करके हम इस तरह से लिख सकते हैं, यदि हम मोल पर लीटर को भी ऊपर ले जाएं तो इसे लिख सकते हैं यहाँ पर K is equal to mole per litre की पावर वन माइनस एन एस की पावर माइनस वन। तो इस तरह से ये जो हमें, अ, समीकरण सूत्र में मिल गया है, इसके द्वारा हम किसी भी कोटि अभिक्रिया के लिए के यानी कि वेग स्थिरांक की इकाई ज्ञात कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर हम, अ, विभिन्न कोटि की अभिक्रियाओं के लिए वेग इकाई की गणना करते हैं।
सबसे पहले निकालते हैं हम जीरो ऑर्डर रिएक्शन के लिए। तो जीरो ऑर्डर रिएक्शन के लिए हम जानते हैं कि यहाँ पर जो n है उसकी वैल्यू हमें रखनी है जीरो। तो सबसे पहले यहाँ पर आ जाएगा आपका mole per litre per second into one by mole per litre की पावर जीरो। अब यहाँ पर आप जानते हैं मोल पर लीटर की पावर जीरो यानी कि इसकी वैल्यू जीरो हो गई। तो हमारे पास क्या मिला, मोल पर लीटर पर सेकंड। तो यहाँ पर जीरो ऑर्डर रिएक्शन के लिए वेग स्थिरांक की इकाई क्या आ गई, ये आ गई मोल पर लीटर पर सेकंड। इसी तरह से अब हम प्रथम कोटि अभिक्रिया के लिए निकालते हैं। तो यहाँ पर आ जाएगा mole per litre per second into one by mole per litre की पावर वन, यहाँ पर एन की जगह हम वन लिख देंगे। अब यहाँ पर देखिए मोल पर लीटर ऊपर भी है, मोल पर लीटर नीचे भी है, दोनों आपस में कैंसिल हो जाएंगे। और यहाँ पर जो हमारे पास यूनिट ये बचती है ये पर सेकंड है, ये आ जाएगा के की वैल्यू, यानी कि प्रथम कोटि अभिक्रिया के लिए के की वैल्यू जो आ रही है वो के की यूनिट मिल रही है वो है आपके लिए पर सेकंड। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है कि प्रथम कोटि अभिक्रिया के लिए जो के की इकाई होती है वो होती है प्रति सेकंड। इसी तरह से हम द्वितीय कोटि अभिक्रिया के लिए निकालें तो द्वितीय कोटि अभिक्रिया के लिए हो जाएगा mole per litre per second into यहाँ पर मोल पर लीटर की पावर में हम क्या लिखना होगा, इसकी घात में दो, है ना, क्योंकि ये द्वितीय कोटि की अभिक्रिया है। तो यहाँ पर में हो जाएगा हमारे पास मोल पर लीटर पर सेकंड यहाँ पर into one by mole per litre into mole per litre. अब यहाँ पर देखिए एक मोल पर लीटर ऊपर है और एक मोल पर लीटर नीचे, ये दोनों आपस में कैंसिल हो गए। ऊपर हमारे पास बचता है पर सेकंड और नीचे हमारे पास यहाँ पर है mole per litre. Mole per litre को आप ऊपर कर दें तो यहाँ पर देखिए मोल पर लीटर है, है ना, तो यहाँ पर मोल जो है वो ऊपर जाकर वो उसकी पावर माइनस वन हो जाएगी। लीटर की पावर यहाँ पर माइनस वन है, वो ऊपर जाकर यहाँ पर लीटर हो जाएगा, है ना, माइनस वन है वहां से हट जाएगा। तो यहाँ पर हम इसको लिखेंगे पर मोल लीटर पर सेकंड। और इसी तरह से इसको हम लीटर को पहले भी लिख सकते हैं, तो यहाँ पर कई बार आपको लिखा हुआ मिलता है लीटर पर मोल पर सेकंड। तो ये द्वितीय कोटि की अभिक्रिया के लिए वेग स्थिरांक की इकाई होगी लीटर पर मोल पर सेकंड। इसी तरह से आप तृतीय कोटि कोटि की अभिक्रिया के लिए निकाल सकते हैं। त्रिकोट तृतीय कोटि अभिक्रिया के लिए हम देखें तो यहाँ पर हो जाएगा mole per litre per second into one by mole per litre की पावर थ्री, यहाँ पर तीन घात हो जाएंगे। ठीक, अब यहाँ पर देखिए तीन घात में से एक मोल पर लीटर ऊपर और एक मोल पर लीटर नीचे कैंसिल हो गया, तो नीचे आपके पास बचता है मोल, ऊपर आपके बस, बच रहा है पर सेकंड और नीचे यहाँ पर है आपके पास मोल पर लीटर की पावर टू। इसको आप जब मोल पर लीटर की पावर टू ऊपर लेकर जाएंगे तो यहाँ पर हो जाएगा, देखिए मोल के ऊपर यहाँ पर टू पावर है तो ऊपर जाकर वो क्या हो जाएगा माइनस टू, तो यहाँ पर मोल माइनस टू लीटर यहाँ पर माइनस वन है तो उसका दो से गुणा होगा तो ये हो जाएगा लीटर की पावर यहाँ पर टू हो जाएगी और यहाँ आ जाएगा पर सेकेंड। तो इस तरह से तृतीय कोटि की अभिक्रिया के लिए वेग स्थिरांक की इकाई हो जाएगी मोल की पावर माइनस टू लीटर की पावर टू और एस की सेकंड की पावर वन। तो इस तरह से हम भिन्न भिन्न प्रकार की अभिक्रियाओं की कोटि के लिए वेग स्थिरांक की गणना कर सकते हैं। अब हमने जाना है कि जो कोटि है, अभिक्रिया की कोटि है, वह शून्य हो सकती है, कोई पूर्णांक संख्या हो सकती है या कोई कोई फ्रैक्शन भिन्न भिन्नात्मक रूप भी हो सकती है। तो मान लीजिए अभिक्रिया की कोटि माइनस हाफ है, है ना, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, फिर से उसी तरह से आप लिख सकते हैं mole per litre per second into one by mole per litre की पावर माइनस हाफ लिख देंगे। और इस तरह से यहाँ पर जब मोल पर लीटर को आप दोनों यहाँ पर ऊपर लेकर जाएं तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा मोल पर लीटर की पावर क्या हो जाएगी, यहाँ पर ऊपर वन है और प्लस हो जाएगा वन बाई टू, ये दोनों का आप योग करके लिख सकते हैं। अब one plus one by two दोनों को जोड़ेंगे तो ये आपके पास क्या मिल जाएगा, थ्री बाई टू दोनों को जोड़ने पर। और इस तरह से हम लिख सकते हैं mole per litre three by two per second. तो इस तरह से हम देखें कि भिन्न भिन्न प्रकार की जो कोटि की अभिक्रियाएं हैं उसके लिए हम वेग स्थिरांक की गणना कर सकते हैं। और यहाँ पर ये जो इकाइयाँ आपको मिली हैं भिन्न भिन्न ऑर्डर अभिक्रियाओं के लिए, तो इनकी इकाइयों को देखकर भी हम ये इन ऑर्डर ऑफ रिएक्शन का अंदाजा लगा सकते हैं। इनको देखकर हम पहचान सकते हैं कि जो अभिक्रिया है वो किस कोटि की अभिक्रिया है। साथ ही साथ यदि यहाँ पर आपको के की वैल्यू दी गई है तो उससे भी आप ऑर्डर ऑफ रिएक्शन निकाल सकते हैं। जैसे यहाँ पर मान लीजिए उदाहरण लेते हैं, के की वैल्यू दी गई है three into ten to the power minus three litre की पावर टू, मोल की पावर माइनस टू और सेकेंड की पावर माइनस वन।
यदि ये आप देखकर, यदि आपको याद है तो आप पहचान कर तुरंत बता सकते हैं कि यह अभिक्रिया तृतीय कोटि की अभिक्रिया है, क्योंकि तृतीय कोटि की अभिक्रिया के लिए वेग स्थिरांक की इकाई ये है। लेकिन यदि आपको या नहीं है तो हमने जो फार्मूला बताया है उसके द्वारा आप ये निकाल सकते हैं। हमने के के लिए जो फार्मूला लिया है वो है आपका मोल पर लीटर की पावर वन माइनस एन सेकंड की पावर माइनस वन। तो ये फार्मूला इसके बराबर जो आपको वैल्यू दी गई है आप उससे उसके इक्वल कर सकते हैं। यहाँ पर हमको जो वैल्यू दी गई है वो है लीटर की पावर टू, मोल की पावर माइनस टू, सेकंड की पावर माइनस वन। अब यहाँ पर देखिए इसको हम और क्या लिख सकते हैं, मोल यहाँ पर देखिए सेकंड पर सेकंड इधर भी है, पर सेकंड इधर भी है, दोनों आपस में कैंसिल हो गए। अब हमारे पास क्या बचता है, यह है मोल पर लीटर की power one minus N is equal to, अब यहाँ पर आप देखिए हम इसको मोल पर लीटर की पावर माइनस टू यदि लिख दें तो ये आ, इसको लिखा जा सकता है इस तरह से। तो यहाँ पर आप देखिए अब यहाँ पर जो घात दिए हुए हैं, घातांक हैं, उनको हम जोड़ देते हैं तो ये हो जाएगा one minus N is equal to minus two. तो यहाँ पर एन क्या आ जाएगा, माइनस टू माइनस वन, तो यहाँ पर एन की वैल्यू आ जाएगी थ्री, जो कि हमने पहले ही यदि हमको यूनिट याद है तृतीय कोटि की अभिक्रिया की तो हम तुरंत पहचान सकते हैं, कैलकुलेट करके भी हम इस तरह से निकाल सकते हैं। तो इस तरह से जो वेग स्थिरांक है उसकी यूनिट हमारे लिए महत्वपूर्ण है, उसके द्वारा हम देखकर ये बता सकते हैं या कैलकुलेट करके हम जान सकते हैं कि अभिक्रिया किस प्रकार की कोटि की है।